Welcome back. और एक बार फिर आपको बता दें इस वक्त की बड़ी खबर, महाराष्ट्र में शिवसेना बीजेपी गठबंधन टूट चुका है। शिवसेना नेता दिवाकर रावते इस वक्त एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, आइए सुनते हैं।
सवाल थे वो हमें क्लियर करने के लिए आज हम सुबह ग्यारह बजे यहाँ मिलने का हमारा तय हुआ था। आदरणीय उद्धव जी से उस बारे में चर्चा करके हमारे अनिल जी देसाई सचिव और हम यहाँ सुबह आए, हमारी चर्चा हो गई, अंतिम प्रस्ताव भी तैयार हो गया। एक एक जगह के लिए उनका जो प्रस्ताव था उनकी बात हमारे उद्धव जी से होनी थी। तुलजापुर से उनके साथ फ़ोन पे बात की और बातचीत करने के लिए वो हमारे साथ आने वाले थे। दो अढ़ाई घंटे के प्रतीक्षा के बाद हमें मालूम पड़ा कि हमारे सब सम्माननीय जो हमारे साथ युति के लिए चर्चा में बैठे हुए सम्मान्य नेतागण थे, वो तो बाहर के बाहर हमें नहीं मिलते हुए निकल गए ऐसे मालूम पड़ा और हमें संदेशा दिया हमारे जिस मुंबई प्रदेश अध्यक्ष कमेटी के भारतीय भाजपा के अध्यक्ष ने या जो आपका जो प्रस्ताव है वो यहाँ तो मंजूर हुआ है, लेकिन हमारे विरोधी पक्ष नेता जो सम्मान्य है उनकी मंजूरी लेने के बाद आपको हम बता देंगे सेना भवन और ये युति आगे चलेगी, ऐसा ये हमें उन्होंने जो संदेशा दिया है। लेकिन दो अढ़ाई घंटा बैठने के बाद मैं खुद शिवसेना का नेता और हमारे सचिव आदरणीय उद्धव जी के ओर से यहाँ बैठे थे, उसका मैं खेद व्यक्त करता हूँ कि बिना बताए जो जाना है वो अच्छा नहीं है। अगर मन में कुछ आशंका है, शंका है तो इसीलिए तो हम आए थे, वो बिना पूछे निकल गए। संदेशा उनको जो देना है वो क्या है वो सवाल मैं पैदा करते हुए माननीय रुद्रप्रसाद रूडी साहब जो यहाँ के प्रभारी है भारतीय जनता पक्ष से, उन्होंने दिल्ली से कुछ ऐलान किया है, वो आपके माध्यम से हम सुन रहे हैं। वो यहाँ के उनके नेतागण कहते हैं कि ये बात सच नहीं है, सच क्या झूठ क्या उन्हें मालूम। और एक कदम आगे बढ़ाते हुए अगर युति रखनी है कि नहीं ये भाजपा तय करते होंगे तो आदरणीय उद्धव जी के नेतृत्व में हम उसका कड़ा जवाब देंगे। धन्यवाद।
तो बात लगभग अब बिगड़ चुकी है। देवेंद्र फडणवीस थोड़ी देर पहले उन्होंने कहा कि जिस तरह के प्रस्ताव शिवसेना की तरफ से आ रहे हैं वो भारतीय जनता पार्टी को मंजूर नहीं है। और अभी थोड़ी देर पहले शिवसेना नेता का बयान भी आपने सुना, उन्होंने कहा कि जो रुख रहा है भारतीय जनता पार्टी के नेताओं का वो शिवसेना को मंजूर नहीं है। अब शिवसेना, अब भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को यह तय करना है कि महायुति में उन्हें रहना है या नहीं रहना है। तो जो खबर आ रही है वो अब लगभग पक्की हो रही है कि शिवसेना और बीजेपी का जो गठबंधन 25 साल पुराना है अब वो टूटना तय है।